तो दोस्तों आज के वीडियो में बात करना आला है Amazon Video Ads के बारे में कि कैसे आप Amazon फे वीडियो चला सकते हों बहुत सारे ब्रैंड को आपने देखा होगा कि वह अपने लिस्टिंग के बार जो में एक वीडियो चलाते हैं जिसकी वैसे उनका प्रोड़क्त बहुत ज्यादा अट्राक्टिव लगता है और वहां से बहुत ज्यादा कंवर्जन भी आता है प्लस आपकी एक ब्रैंड वैल है कि कैसे आप Amazon पर वीडियो चला सकते हैं अगर आप ऐसे और वीडियो देखना चाहते हो सक्सेस्वल बरना चाहते हो तो भी चाहिए चानल को सब्सक्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं अगर आप सभी को पता है कि अगर आप Amazon पर बिसनस कर रहे हैं तो Amazon Ads बहुत ही बड़ी चीज़े बहुत ही बड़ा मॉड्यूल है Amazon का और इसको समझना उतना ही ज्यादा कॉंप्लिकेड़ है इसकी वेसे लोग सही चीज़े नहीं कर पाते और at the end बहुत ज्यादा पैर्ट स हो जाता है उनको लॉस होता है मैंने Amazon Ads के ऊपर एक बेसिक वीडियो अल्रेटी बना के रखी अगर आप वो देखना चाहते हो तो यहां पर आपको लिंक मिल जाए कि मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक डाल दूगा तो वहां से जाकर आप देख सकते हो कि आप बेसि आप चला रहे हैं जिस ब्राड के लिए मैं वह भी आपको दिखाता हूं कि हम किस टाइब से आड चला रहे हैं और उनको इंको एक्जाक्ली रिजर्ट के समल रहा है तो सिंपली मैं क्या करता हूं जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर पूरा डिटा दिखा देखा देता है बिधिकली कि आपको कितने र समये रहे हैं कितने ओलड जा रहे हैं था यहां पर यहांप मारिजंव यहां पे लिस्ट है वह भी musical को दिख जाती है इसमें सsover आपको यह वाल धिक रहा यह यह वीडियो आट थी यहां पर अल्रेडी लिख के रखाऊ है वीडियो एड तो आप खुद भी समझ सकते हैं यह वीडियो एड है ठीक है उसके बाद हम इस वीडियो एड की अगर आरोएस देखेंगे बेसिकली हमने कितना स्पेंड किया और कितनी से लाई अगर वह हम देखने जाएंगे तो आप हो जाते हैं कि हम जितना पैसा खर्च कर रहे हैं उसके अगेस में हमें साथ गुना सेल आ रही है बट आप उससे काफी जादा हद तक कर सकते हो 11 बारा तक गी लेकर जा सकते हो उस रवेस को हमने काफी इन फाक्ट काफी ब्रांट में 20 रवेस भी अठीव किया हुआ है तो आप अगर सही से आड्स चलाते हो सही से वीडियो आड्स चलाते हो तो आपको बहुत सारा बेनेफिट हो सकता है ठीक है अब यह चलाना कैसे है क्या चीज़े इसमें डाल ली होते हैं इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे तो सिंपली हमको क्या करना होता है हमें यहां आपको Amazon की तरफ से तीन option दिया जाता है जैसे कि आप देख सकते हो जो सबसे पहला option है sponsored products का है दूसरा है sponsored brands का और तीसरा है sponsored display का तो हमें sponsored products के ऊपर मैंने video बनाई है आप वहाँ पर जाके देख सकते हो दिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा वहाँ पर जाके देखिए और sponsored brands जो है जहां पर हम एक्चुल वीडियो एड्स चला सकते हो लेकिन इसमें दिक्कत क्या होती है कि display ads उतना जाद आपको conversion नहीं दे सकता यह brand building में आपके help कर सकता है यहां से आपको display ads से देखने को नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है sponsored brand ads चलाना है और यह चीज़ में आपको पहले ही clear कर दूँ कि अगर आप generic में बेच रहे हो तो यह वीडियो आपको किसी काम का नहीं है तो आप यह वीडियो छोड़के जा सकते हो अगर आपके एक registered brand है अगर आपने amazon में register किया हुआ है आपका brand page ब बता है कि amazon ads बहुत ज्यादा complicated है तो उसको आप जितना easily समझोगे उतना आपके लिए better होगा ठीक है तो हम जैसे यहां पर click करेंगे तो इसका जो पैनल है पूरा खूल जाएगा sponsored brand का पता नहीं क्यों थोड़ा सा time लगए amazon के data को load होने में बट मैं try करूंगा इतना अच्छे से मैं आपको बता सको तो सबसे पहले तो यहां पर आपको add का नाम देना है ठीक है तो आप यहां पर ads video या फिर आप date के हिसाब से जो भी आपको comfortable लगे या फिर जो भी आप product अग जो है वो सिलेक नहीं करना है start date automatically selected आपको मिल जाता है ठीक है उसको बदाता है आपका budget daily budget या फिर आप total budget दोनों में ही कर सकते हो तो मैं यहां पर daily budget आपको prefer करूंगा budget मैं आप 100 rupees से चालू करें मैं जादा आपको नहीं बूर आप 100 rupees से daily का चालू करिए और जैसे आपको अ impression मिलेगा को की जादा से जादा लोगों तक आपका ad पहुंचेगा यहां पर आपको conversion चीए तो मैं आपको suggest करूंगा कि आप drive page visit पर चाहिए इसका बड़ा reason क्या है कि जब आप display ads चलाते हैं तो आपको तीन ही product दिखाने के option मिलते हैं तो तीन product में obvious सी बात है लोगों को ज सब्सक्राइब करें तो उस पूरी category को target करके भी वहां पर दिखा सकते हैं तो मैं आपको suggest करूंगा कि आप drive page visits पर जाएए ठीक है यह आपने एक बार सेलेक कर लिया उसके बाद अपना जो इंक सकते हैं तो जैसे को टाल सकते हैं तो जैसे हमें पर two options रिक्रीज्ट बाइगा आप यहां पे देखोगे तो आप यहां पर जैसे हैं चलती रहेगा इग आपका चल रहा है क्लिक तुरू रेट अच्छा है तो आपका बेडिंग कर आपका डिक्रीज्टि आ इंक्रीज करना चाहते हो तो अपने हिसाब से उसके हिसाब से इंक्रीज होता रहेगा बट मैं परसनली आपको सब्सक्राइब सकते हो अपने हिसाब से जो भी आपको सही लगे तो यहां पर मैं फिलाल एक सेंपल के लिए डाल रहा है अपने हिसाब से आड का जो भी नामें आप डाल सकते हो फिर यहां पर आते हैं तीन उप्शन सबसे पहला आपके पास प्रोड़क्ट सेलेक्शन का है दूसरा स्टोस पॉटलाइट का और तीसरा वीडियो का है क्योंकि हम वीडियो एड्स के बारें बात करने हैं तो हम सीधा सीधा हम बिल्कुल भी टाइम वेच न एमशन पर हम जैसे इत क्लिक करेंगे तो हमें यहां पर हम यहां मिल जाerei का स्टोर सिलेक करेंगा है तो वे तरह अब कौनसे पेज करना जैसा कि मैंने बता है कि हम तो यहांपे दो आपको मिल जाते हैं थिक है तो आपको स्टोर से लेक करना है उसके वाएठ में ने पिछले वीडियो में भी बता है बट यहांपे मैं आपको बैसिकली समझा देता हूं हो टागेटिंग दो टाइप की होती है yeah कि होडिक टागेटिंग होती है अगर आपको चाहिए कि आपको किसी पूर्टिक्लर कीवर्ट को टागेट करो कि जैसे कि फॉरेजांपल अगर यह जो अकाउंट है यह नाइट सूटका गउंट है तो मैं ट्राय करूंगा और उसके अगेंस में अपना चला सकते हो ठीक है तो यहां पर आपको केटेगरी का ऑप्शन मिल जाएगा या तो आप अगर इंडिविजूल प्रोड़क्ट करना चाहते हो तो यहां पर सेर्च कर सकते हो या फिर आपके पास पुराने आड का कोई डेटा पड़ा है जिसमें किसी एसीं के लिए आपका प्रोड़क्ट सर्च हो रहा है और उसके अगर मैं इस वीडियो में सब कुछ बताने चाहूंगा तो यह बहुत जादा बड़ी हो जाएगी ठीक है तो हम इसको यहां पर रखते है फिर नेगेटिव प्रोड़क्ट टारगेटिंग सिमिलरली जै चाहते हो जैसे कि बहुत बार क्या होता है कि आप जो प्रोड़क्ट बेच रहा है और आप से कम प्राइज में बेच रहा है तो आप सीडिसी बात है कि आप नहीं चाहोगे कि जो बंदा आप से कम प्राइज में बेच रहा है उसके अगेंस्ट में आपका प्रोड़क्ट करने के लिए उनका AC यहाँ पर डाल सकते हो और उन प्रोडक्ट के आगे इसमें आपका आड दिखना बंद हो जाएगा ठीक है फिर यहाँ पर आपको एड का नाम डाल देना सिमिलरली आप अपने हिसाफ से डाल सकते हो तो फिलाल में यहाँ पर कुछ भी नहीं डाल रहा फि यहाँ पर जो भी डाइमेंशन दिया हुआ जो भी इन का फिलिए उसके हिसाब से आपको लोगो अप्लोड करना पड़ेगा ठीक है तो यह ब्राइन का नाम डाल देना है जिसका हम एक चलाने वाले है वह वीडियो अब वीडियो में दिक्कत क्या होती है यहाँ पर यहां पर जो इनके configuration है बहुत जादा important है तो अगर आप कोई वीडियो शूट करवाने वाले हो या फिर करवाना चाहते हो तो मैं यह बोलूँगा कि आप एक बार जाके इनकी जो वीडियो specification है इसको एक बार अच्छे से go through कर लीजे कि यह किस टाइब के वीडियो को accept करते हैं किस टाइब की वीडियो को accept नहीं करते तो उसके हिसाब से अगर आप वीडियो शूट करवाएंगे तो आपको वीडियो बनाने के वाद एक लिस्ट कोई दिक्कत नहीं होगी आप डारेक रीचिन product maximum दिखा सकते हो अभे एंप 아니ा कि अबना君 वाकर को लगेमी कि आपको धिखाना है जिसमें अच्छी रेटीं के जो बाहर है मुझे देखना चो यह शुरू हो जाएगा आप देख सकते हो यहाँ प्रोडुक्त दिखना शुरू हो तो आप प्रिव्य यहां पर देखने को मिल जाता है और आप यहां पर किस टाइप के लिए में pag देखेगा आपका मुबाईल में कैसा देखेगा उसके हिसाब से यह चेंज करके चेक कर सकते हो कि आप जिस टाइब का आपको बस एक अच्छी क्वालिटी की वीडियो डाली है चाहिए आपको खुद से शूट करवा लीजे या फिर किसी दूसरे थर्ड पार्टी बहुत सारे सर्विस प्रोएड है जो कि आशकल प्रोडक की वीडियो शूट करके देते हैं और काफी प्रोफेशनली करके देते ह वीडियो बनवा सकते हो उनको खाली इनका जो स्पेसिफिकेशन है वह आपको भेज़न है वो उसके हिसाब से आपको वीडियो बनवाकर दे देंगे ठीक है दोस्तों तो आप इस टाइप से एमसान पर वीडियो एड्स चला सकते हो और अपने कन्वर्जन रेट को काफी पढ़ाना चाहते हो तो अभी जाहिए एमसान के वीडियो एड्स को यूज करिए अपने बिसनस को ग्रू करिए दोस्तों आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा कि आमसान पर वीडियो एड्स कैसे चलाने चीए और उसका आपको क्या बेनेफिट मिल सकता है और आप आप ऐसे और वीडियो से लिखना चाहते हो और बिसनस लेटेट तो अभी चाहिए जाना को सब्सक्राइब करें तो इस वीडियो के लिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो